नमस्कार, आप देख रहे हैं live लगातार। और आज कैबिनेट में पंचायत चुनाव को जो स्वीकृति मिल गई है और बहुत जल्द पंचायत चुनाव करवाए जाएंगे, जिसको लेकर के आज कैबिनेट में उसको प, उसको पास कर दिया गया है। हम सीधे सुनते हैं आलमगीर आलम ने इस पर क्या कुछ कहा है।
सरकार सरकार बहुत पहले से ही कह रही थी कि हम पंचायत चुनाव कराना चाहते हैं और हाईकोर्ट का डिसीजन भी एक आया था जहां पर ड्यू पड़ा हुआ है तो वो लोग चुनाव करा सकते हैं और आज मंत्रिमंडल में पारित भी कर दिया गया है। अब डेट जो है चुनाव कमिश्नर जो है चुनाव आयोग वही निकालेंगे डेट।
माने जब आप लोग तैयार हैं, सरकार की तरफ से अनुमति हो गई सर?
हम लोग तैयार। ये सरकार के तरफ से अनुमति है, कैबिनेट डिसीजन दे दिया।
तो आपने यहाँ पर आलमगीर आलम को सुना, उन्होंने सीधे तौर पे कहा कि जो पंचायत चुनाव होने हैं वो बहुत जल्द होंगे। हमने यहाँ से प्रस्ताव दे दिया गया दे दिया है और इस प्रस्ताव को पारित भी कर दिया गया है। अब निर्वाचन आयोग जब इसकी डेट जब देगी उस समय पंचायत चुनाव शुरू हो जाएंगे। अब हम सीधे सुनते हैं कि मिथिलेश ठाकुर ने पंचायत चुनाव और पंचायत सचिव अभ्यर्थी को लेकर के क्या कुछ कहा है।
विपक्ष के पास मुद्दा खत्म हो गया। विपक्ष तो हर चीज़ को मुद्दा बनाता है, हम मुद्दा खत्म कर देते हैं उनका। पंचायत चुनाव किस कारण से नहीं हो रहे थे ये सभी को पता है और आज परिस्थितियां अनुकूल हुई हैं, पंचायत चुनाव अब प्रक्रिया शुरू होगी और जब जल्द से जल्द पंचायत चुनाव होंगे।
ये पंचायत सचिव के जो अभ्यर्थी हैं सर, वो भी पानी में खड़े थे बाहर, वो रहते तो चुनाव में और मदद मिलती।
देखिए, ये भी हमारे बच्चे हैं, ये राज्य के बच्चे हैं और कोई भी ऐसा काम हम नहीं करेंगे जैसा पिछली सरकारों ने किया कि राज्य के ही हमारे भाई को भाई से लड़वाने का काम किया। तेरह ग्यारह का का उन्होंने जो जिस तरह से फॉर्मूला लागू किया था, हम ऐसा कोई काम नहीं करेंगे जिससे इस तरह की, की कोई स्थिति उत्पन्न हो। विचार हो रहा है, माननीय मुख्यमंत्री गंभीर हैं और सभी मुद्दों पर आ, विचार करके और निर्णय लिया जाएगा।
लेकिन भाषा के नाम पर आप बोल रहे हैं सर तेरह ग्यारह, भाषा के नाम पर तो विवाद झारखंड में खड़ा हुआ ना।
कहाँ विवाद हुआ भाषा के नाम पर? भाषा के नाम पर पूरी तरह पूरा झारखंड एकजुट है।
सरकार के फैसले पर।
स्थानीय लोगों को हमें स्थानीय लोगों को उनका हक अधिकार दिलाना है। बाहरी लोगों को हमें यहाँ नौकरियों में यहाँ पर जो बाहरी लोग आकर और कब्जा कर लेते हैं उससे हमें रोकना है।
तो आपने यहाँ पर मिथिलेश ठाकुर को सुना, उन्होंने कहा कि पंचायत चुनाव जो है वो बीजेपी पर सीधा वार किया है, बीजेपी का मुंह बंद कर दिया गया है पंचायत चुनाव की घोषणा करके इस कैबिनेट की बैठक में। साथ ही साथ यहाँ पर पंचायत सचिव अभ्यर्थियों के लिए उन्होंने कहा है कि पंचायत सचिव के जो अभ्यर्थी है वो हमारे बच्चे हैं, इनके लिए भी बहुत जल्द निर्णय लिया जाएगा। इस पर चर्चा हुई है कैबिनेट में, तो उन पर भी जल्द हम लोग चर्चा करेंगे। इसी के साथ देखते रहिए live लगातार। Ranchi से मैं पूजा, नमस्कार।
न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे लगातार डॉट इन के साथ।